एसे एक नाजूक दोड़ने हैं, एसे एक क्रुशियल टाइम में, मुस्लिम कमुनिटी को सामने आकर बहुत ही क्रुशियल, बहुत ही सीरियस इशूस पर जमा होना है, जमा होकर एक पैगाम देना है, आप मैंसे बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि हम यहां पर आखर बयान क्या होगा, देखिए आपका यहां पर आना ही एक पैगाम देता है कि आपके दिलों के अंदर अभी तक खौफ नहीं आया, यह पैगाम आज के जमाने में बहुत एहम पैगाम है, मैं मेरी बात आज शुरू करता हूँ, याद करकर मुदसर को और सुहिल को, वो जो शहीद, जिन्हों नभी करीम ﷺ की इज़त के लिए कल अपनी जान दे दी, हमेशा हमें याद रखना होगा, हमें याद रखना होगा ओबीस से जादा नौजवान जिन्हों ने C.A.N.R.C. प्रोटेश्ट के वक्त अपनी जान दी, उस माँ ने जो आज स्टेट्मेंट दिया, कि अगर मुझे कोई भी फिकर नहीं है, कि मेरे बेटे की जान गई है, हम सुना करते थे कि A.C. माएं सिर्फ फिलिस्टीन में होते हैं, आज मुदसर की माँ ने दिखाया A.C. माएं इंडिया में भी होती हैं, हमें यादर करना है, आज एक C.A.N.R.C. और मुसलमानों के आवाज बनी हुई का एक्टिविस्ट आफरीन फातिमा का घर को आज बुल्डोजर के साथ तोड़ा, दिन रात आपके लिए बात करते हैं, आपके लिए आवाज उटाते हैं, लेकिन उसके बदले उन्हें क्या बुल्डोज किया जाता है, उसके बदले उन्हें U.A.P.A. डाला जाता है, उसके बदले उन पर N.A.S.A. डाला जाता है, वो क्या बात कर रहे हैं, वो हेट स्पीच कर रहे हैं, उन दफरत की बात कर रहे हैं, वो कॉंस्टिविशन की बात कर रहे हैं, वो सिर्व इतना बो यही वो लोग हैं, यही मुतस्र है, यही सोहल है, यही आफरीन है, यही लोग हैं जो जेलों के अंदर हैं, इनके वज़े से आज तक आपके और मेरे घर तक प्रॉबलम नहीं आया, इनके कामों के वज़े से आपके और मेरे घर सेफ है, हमेशा इन्हें याद रखिए, अपन सामने प्राबलम बोलने वाला नहीं क्योंके प्राबलम सुन सुनके ठक गए आपके सामने पूरा चीज क्लियर हो गया है लेकिन आप जानिये ये सारे इशूस क्यों हो रहे हमारे मुलक के अंदर हर दिन एक इशू हो रहा है और आप सोच रहें, ये इशू हो रहा है, ये इशू हो नहीं रहा है इशू क्रियेट किया जा रहा है कभी हलाल, कभी हिजाब, कभी आजान चंद बेवोकुफ ऐसे थे हमारे अंदर जो हमसे कह रहे थे एक बाबरी मस्जिद पूछ रहे हैं ना, दे दो चंते से बेवकुफ दे दो हम उस वक कह रहे थे कि यह मामला मस्जिद मंदिर का नहीं है यह मामला मस्जिद मंदिर का नहीं है यह मामला इंडिया में मुसल्मानों को अपने दस्तूरी हक पर जीने का है या नहीं है इस हक का मामला है ये बात उनकी समझ में नहीं आई इसलिए आप देखते हैं कि एक बाबरी मस्जिद का इशू खतम हो गया सब लोग थे अहां आप मुलक के अंदर शान्ती आ जाएगी एक नया इशू क्रियेट किया गया ग्यान व्यापी का एक नया इशू क्रियेट किया गया इदगा का अब बता रहें कि 36,000 ऐसे मस्जिदें हमारे लिस्ट के अंदर है कितने मस्जिदें देंगे कितने मस्जिदें देंगे और आपको लगता है क्या ये जो लोग आपकी मस्जिदें मांगते हैं क्या ये किसी धर्म पर विश्वास करते हैं ये जो संग परिवार के लोग क्या आपको लगता है कि ये संग परिवार के लोगों के साथ हिंदू धर्म के साथ कोई लेना देना है इनका हिंदू धर्म के साथ कोई लेना देना नहीं आज पूरी दुनिया में अगर हिंदू धर थारम का नाम कोई खराब कर रहा है तो यह संहु परिवार के लोग हैं इनके वज़े से आज पूरे दुनिया में हिंदु धरम का नाम खराब हो रहा है आकर आपसे कहेंगे न्यूस चैनल्स वाले कहेंगे कि मस्जिद के इशु में दो पार्टी है एक मस्जिद की पार्टी और एक हिंदू पार्टी आप लोग याद रखिये जूट है कोई हिंदू पार्टी नहीं है मुझसे पहले काले साब ने कहा हंदुों को उनका बड़ा टेंशन है इकडोमी डाउन है Employment नहीं है पेट्रोल का rate कहां चला गया सिलिंडर का rate कहां चला गया बच्चीयां सेफ नहीं है रेप सो रही है ये सारे टेंशन लेकर इंडिया के हिंदू और मुसल्मान बिजी है तो ये केसिस कोन कर रहे हैं ये कोई हिंदू पार्टी नहीं है ये RSA से याद रखिए ये संग परिवार है जो इशू क्रेट कर रहा है ये चाहते हैं आपके दिमाग में दाने के इंडिया के अंदर हिंदू मुसलिम प्रॉबलम है इंडिया के अंदर हिंदू मुसलिम प्रॉबलम नहीं है कभी भी नहीं था कभी भी नहीं था इंडिया के अंदर हिंदू मुसलिम प्रॉबलम यहाँ पर ये संग परिवार अपने अजेंडा को हिंदू-मुसलिम का नाम दे रहा है आपको एकड़म clarity ाहिए कि इंडिया के अंदर हिंदू-मुसलिम परॉलम नहीं इंडिया के अंदर अगर कोई प्रॉबलम है सिर्फ और सिर्फ एक प्रॉबलम है वो RSS का प्रॉबलम है वहाँ पर आजान का इशू हो रहा है क्यों क्यों all of a sudden Muslim community को इतने सारे इशूस में वो लोग गेर रहे वो इसलिए क्योंके इनके दुश्मन सिर्फ मुसल्मान नहीं है RSS का दुश्मन सिर्फ मुसल्मान नहीं है RSS का असल दुश्मन इंडिया का संभीदान है असल उनको प्रॉबलम संभीदान है ये वो लोग थे जो चाते थे कि एक छोटा से गिरो पूरे मुल्क पर हुकूमत करे एक छोटे से तपके के पास जात के नाम पर पूरा हुकूमत इनके हाथ में हो उस वक्त डॉक्टर बाबा साहिब हमेटकर की जरीए एक कॉंस्टिटूशन आया एक दस्तूर आया और दस्तूर ने एक बात कहा वो दस्तूर में बात क्या था इंडिया के सारे नागरिक बराबर इंडिया के सारे नागरिक बराबर उस दिन से इस दस्टूर से नफरत करते हैं और आज भी इस दस्टूर से नफरत करते हैं थोड़ा ड्रामा करेंगे दिल्ली में बेटे थोड़े इनके लीडर्स थोड़े ड्रामा करेंगे कि इन दस्टूर से बहुत मुहबत है क्योंकि दिल्ली में बेटे हुए लोग ये अच्छे एक्टर्स हैं ये बहुत अच्छे एक्टिंग आती है लेकिन जो नीचे इनके कार्या करता है इन्हें एक्टिंग नहीं आती इसलिए आप देखेंगे इसी बीजेपी के MLA's MPs कोई एक्टिंग नहीं कर रहे हैं वो सीध सीधे कह रहे हैं कि हम इस मुल्क का संभीदान बदलेंगे हम इस मुल्क का दस्तूर बदलेंगे क्योंकि उन्हें प्राबलम अब याद रखिए उन्हें असल प्राबलम हमारे मुल्क के संभीदान से है असल टार्गेट संभीदान से है तो फिर मुसल्मानों पर क्यों टार RSS जानता है इंडिया के अंदर RSS जानता है कि अगर कोई एक ऐसी कम्यूनिटी है जिस कम्यूनिटी ने RSS के साथ आज तक कॉंप्रमाइज नहीं किया बीजेपी के साथ आज तक कॉंप्रमाइज नहीं किया तो वह मुस्लिम कम्यूनिटी है गर्व से कहते हैं हम लोग आज त इसनी बड़ी एक Muslim community को target किया जा रहा है और target क्या करेंगे 25 करोड मुसलमानें 25 करोड मुसलमानों को ना तो कतल कर सकते हैं 25 करोड मुसलमानों को इंडिया से भार भी नहीं बेच सकते हैं तो क्या करेंगे तो RSS का अजेंडा है इन्हें जिन्दा रखो इन्हें इंडिया में रखो लेकिन इनके दिल के अंदर खौफ दालो इनके दिलों के अंदर खौफ दालो इनके अंदर जो खौफ है जो उम्मीद है उस उम्मीद को मार दो तो आज आप ये पूरे इंडिया में जो भी इंसिडेंट्स देख रहे हैं इंसिडेंट्स क्या है ये इंसिडेंट्स आपके दिलों के अंदर खौफ दालने के लिए है आपके अंदर से उम्मीद खतम करने के लिए है लेकिन अभी इंडिया के मुस्लिम कमुनियूरी को डिसाइड करना पड़ेगा. हमें डिसाइड करना पड़ेगा, क्या हम उनके प्लैन को काम्याब होने देंगे? वो चाहते हैं आपके दिलों के अंदर ख़ॉफ आ जाए, क्या हम हमारे दिलों के अंदर खौफ आने देंगे वो चाहते हैं हमारी उम्मीद तूट जाए क्या हम हमारी उम्मीद तूटेगी ये जवाब पूरे इंडिया में गुंजना होगा खौफ अब ये सबसे बड़ा हमारे सामने एक चालेंज है खौफ, डर, होपलसनस इसको तोड़ना होगा हमें हमारे सम्वीदान पर अभी भरोसा है यहां पर मुस्लिम लीडर्शिप को बहुत बड़ा एक रोल प्ले करना है यहां पर जो भी मुस्लिम लीडर्श हैं मैं आप से सिर्फ एक बात करें मेरे बात कतम करता हूँ लोप दीजिए, नोजवान उको गौफिड़न्स दीजिए लोकल सपोर्ट सिस्टम्स बनाईए एक पर हमला सब पर हमला यह कॉंसेप लेकर आईए यह जो अभी एक बुल्डोजर का एक सिस्टम लेकर आ रहे हैं किसी के भी घर पर बुल्डोजर आया अपने घर में बुल्डोजर आया जैसा है किसी के घर में बुल्डोजर आया मेरे घर में बुल्डोजर आया जैसा यह एक नेचर बनाई है उल्माओं से मैं कहना चाहता हूँ सिर्व एक काम कीजिए सिर्व एक काम कीजिए कौम के अंदर इज़त औ गेरत पैदा कीजिए सिर्फ इज़त औ गेरत पैदा कीजिए बस इतना आप करेंगे इस कौम के अंदर आज भी हो काबिलियत है कि वो ये चैलेंज इसको फेस कर सके मैं इजी बात से अपनी बात को खतम करता हूँ